बाजपा बिदाईकों ने गुरुबार को सदन की कारवाई शुरू होने से पहले उद्योगों के मसले पर जोधार प्रदशन किया नेता प्रतिप्रक्ष जैराम ठाकुछ सहीद अन्य भाजपा बिदाईक कॉंग्रेस की गरंटियां के पोस्टर्स के साथ पहुंचे और कॉंग्रेस के खिलाफ नारेवाजी की भाजपा ने सरकार पर उनके बिचॉलियों दोरा इंडस्टरी को तवा करने के अरूप लगाए नेता प्रतिप्रक्ष जैराम ठाकु ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में बहुत कम उद्योग शेश रह गए हैं अधिकतर उद्योग पती अपना कारोबार हिमाचल से समेट चुके है मुख्यमंत्री की करीबी वचुनिंदा लोग सारी इंडस्टरी को तवा करने में लगे हैं हिमाचल सरकार ने सरकारिक शेटर में रोजगार देने की बात कही थी जो सरकार पूरा नहीं कर रही दूसरी और उद्योगों में प्राइबेट नौकरी करने वाले यूबा भी इंडस्टरी क्षेदर के हाला देखकर अपनी नौकरी को लेकर डरे हुए हैं की मानी सदस्यों की और से और उसमें बहुत हरानी इस बात को लेकर के हुई कि जो बद्दी विरोटी बाला नाला गर्ड में जो इंडस्ट्रिल पैकेश पूरब में पढ़ान मंतिरी रहे अटल भ्हारी बाजपेई जी ने दिया था उनका जिकर नहीं किया लेकिन जिकर ए है उसमें और जो देश के पूरब परधान मंत्री आटल भ्हारी बाजपेई जी जिरू ने ये पैकेश दिया जिस पैकेश की वज़ा से इतना बड़ा पैकेश मिलने के बाद बद्दी ब्रोटी वाला नाला गर्ड में हमारा फार्मा का आज एशिया का नंबर वन हब बना हुआ है आज हमारे दिटिंटा का विशय है कि अगर इतना बड़ा योगदान पूरब परधान मंत्री अठर ब्हारी बाजपेई जी का रहा और उनके परशात अगर किसी परधान मंत्री का योगदान हिमाचल पड़ेश में इंडस्टिल सेक्टर को ग्रोग करने के लिए म दान मंतर नरेंदर मोदी जी का बल्क ड्रग फार्मा पार्क जहां पूरे देश वर में मातर तीन मिले एक हिमाचल को मिला medical device पूरे देश वर में जहां तीन मिले उसमें से एक हिमाचल परदेश को मिला लेकिन उसके बावजूद भी जिस परकार से हिमाचल परदेश में जो इंडस्ट्री लगी हुई है, स्थापित है, काम चला हुआ था, वो पलाइन करने के लिए बिवश क्यूं हो और ये प्रशन ये था, हमारी चिंता का विशे ये था लेकिन इस बात को लेकर के जवाब नहीं दिया गया, जवाब उल्टा उस तरह से देने की कोशिश हुई, और जिसमें काफी नोक जोंग, हमारे विक्रम सिंग जी के साथ की गई, सत्ता पक्स के कुछ नेताओं के दोरा, जो दुर्भाग्यपूर्ण है, और मैं इस बात को मै कह रहे हैं कि हम अपनी शर्तों पर इंडस्ट्री सेक्टर में बहां पर जो है, वो इंडस्ट्री को लाएंगे, वो शर्ते क्या हैं, जो मोई हो चुका है, जिन इंडस्ट्री के बारे में बीडिंग हो करके, वो सेंक्शन हो गई है, काम जमीन पर करना है, उसमें कौन ची शर्टे लगाना चाहने अब आरो शर्टें वही हैं हट फिर करके बात वही आ रही है उनके साथ मुक्यमंत्र जी के साथ कुछ नेता इस परकार से शामिल हो गए है कि इस परकार की शर्टे लगाओ ताकि इंडस्टिलिस्ट जो है आए हमारे पास और आने के बाद हम अपनी कंडिशन उनके पास रखें उनके सामने रखें और सामने कंडिशन रखने के बाद फिर उसके बाद जो है उनकी बात सुननी है माननी है लगानी है नहीं लगानी है उस बात पर निड़ने करेंगे मैं समझता हूँ यह बहुत दुर्भागेपून है आज बद्दी बुरोटी बाला नालागड में अगर आप जाएंगे एक कवार्ड तो बहुत बड़ा एक महकमा ही बन गया है और उस महकमे का सिंचालन कहां से हो रहा है आप इस बात को मालूम करों वहां पर आप मीडिया में हैं आप सबसे मेरा इस बात के लिए आग रहे है एक थोटी सी जेसी भी भी किसी की लगानी होती है तो एक ही जगह से आदेश होते हैं एक ही घर से आदेश हो रहे हैं ये सबसे बड़ा चिंता का विशे वहां पर बना हुआ है इसलिए हम इस बात को कह रहे हैं बड़ी बड़ी इंडस्ट्री वहां से पलाइन कर चुकी है कुछ एक इंडस्ट्री ने समान समेट करके जाने का मन तैय कर दिया है और एक तोर से मुक्यमंत्री कहते हैं कि हम प्रा पारिकरम था वो एक-एक मिनट का एक पल का जो शेडियूल था और वो सारा मीडिया की नजर में था जो इंडस्टिरिल सेक्टर में वहां पर जिस तरह से लूट चली है एक दैश्यत का एक माहौल बना है उस माहौल की बज़ा से पूरी इंडस्ट्री जो है प्लाइन करने के लिए बिवश हो रही है ये हिमाचल परदेश के लिए बहुत बड़ी चिंता का विशह है और ऐसे में हमने इस बात के लिए कहा कि इस काम को बंद करिए जो बल्क डग फार्मा पार्क जिसको डेड़ साल से जादा समय होगे अलॉट हुए उसका काम शुरू करना चाहिए मेडिकल डिवाइस पार्क वहां ठेके किसको दिया जाए मिट्टी का ठेका किसको दिया जाए जेसी भी किसकी लगाई जाए डंगा किससे लगाई जाए इन सारी चिज़ों पर ही काम च लग रहा है कि ये सरकार की सहमती से हो रहा है शिमिला से रजरी श्ठाकुल की रिपोर्ट